नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से गले में पाइपिंग लगाना। देखिए, इसकी कटिंग और स्टिचिंग तो मैंने पहले आपको बताई है ब्लाउज की, तो आज मैं आपको पाइपिंग लगाना बताऊंगी। लेकिन मैंने जो कपड़ा लिया है वो दूसरे कलर का लिया है, क्योंकि आपको अच्छे से दिखाई दे और समझ में आए। अब देखिए, कपड़ा चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, आपको उसे तिरछा काटना है। देखिए, यहाँ से कुन्ने से आपको इस तरीके से तिरछा काटना है। अब देखिए, यहाँ पे हम पट्टी की चौड़ाई लेंगे, वो डेढ़ इंच की लेंगे। अब ये पट्टी की हमने चौड़ाई डेढ़ इंच की ली है। अब हम इसको देखिए जोड़ेंगे, इस तरीके से हमें जोड़ना है। यहाँ पे देखिए कुन्ना नहीं है और इधर की साइड कुन्ना है, तो इसको ऐसे जोड़ना है। अब देखिए यहाँ से हमें ऐसे सिलाई लगानी है। अब देखिए पट्टी को हमने जोड़ लिया है। यहाँ पे हम देखिए इसको ऐसे बराबर कर लेंगे। एक साइड से हमने बराबर कर ली। अब गले के ऊपर हम ये पट्टी रखेंगे, आधा इंच पट्टी को बाहर रखेंगे। अब देखिए पट्टी को लगाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, आधा आधा इंच का हमें कपड़ा दबाना है और पट्टी को थोड़ा सा खींचेंगे, गले को नहीं खींचेंगे। अब देखिए यहाँ पे पट्टी लग गई है। अब इसको देखिए इस तरीके से करना है कि जो अंदर का कपड़ा है वो ऊपर की साइड आ जाए। अब इसके बाद हम ये पट्टी को दबाएंगे इस तरीके से और इसके ऊपर लगाएंगे सिलाई। अब देखिए हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। अब अंदर का जो कपड़ा है वो काट लेंगे पट्टी का।
अब देखिए यहाँ पे हमने अंदर का कपड़ा काट लिया है। अब इसके बाद पाइपिंग बनाएंगे। जो आधा इंच बाहर है इसको ऐसे अंदर की साइड करेंगे और एक पतली सी पाइपिंग बनाएंगे इस तरीके से। पाइपिंग के नीचे हमें सिलाई लगानी है। अब देखिए हमें थोड़ी थोड़ी पाइपिंग बनानी है और सिलाई लगानी है। एक बात का ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे हमारी पाइपिंग बराबर लगी है और इसके ऊपर हम अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे अंदर की साइड तुरपाई भी कर सकते हैं। अगर आपकी पाइपिंग उठी उठी सी रहती है तो आप नीचे की साइड तुरपाई कर लें, क्योंकि तुरपाई वाली वीडियो भी बनाई है मैंने, तो आप प्लीज़ पहले चैनल में देख लें। अगर आप पे इस तरीके से नहीं आए तुरपाई वाली, अगर आप बनाना चाहें तो तुरपाई वाली भी बना सकते हैं। जैसे मैंने बताया आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये पाइपिंग बिल्कुल ऐसे ही आएगी जैसे हमारी आई है। अगर फिर भी आपकी यहाँ पे उठी उठी सी रहती है पाइपिंग तो आप तुरपाई कर लें नीचे की साइड, क्योंकि एक बार में पाइपिंग अच्छे से नहीं आती है। आप लगाते रहेंगे और सूती कपड़े पे लगाइए। सूती ब्लाउज है तो उसके ऊपर सूती कपड़ा लेके ही लगाइए पाइपिंग, तो सफाई आएगी और अच्छे से भी आएगी। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।